ओम स्री गणेश आयनमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 7 अक्टूबर गुरुवार आज के विरस अबरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान डेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मिवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर बरिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटफीशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है आर्थिक नजरिये से धन और केरियर के मामले में आज आपकी सितारे आप पर महरबान है नए प्रियोग कारिये छित में सफलता प्रिदान करेंगे सही तरह से सोच विचार कर भविषय के लिए पैसा निवेस करना दूर गामी सुब परिणाम दायक रहेगा जियां दोस्तों खर्च करते समय सावधानी बरते हैं दिखावे में अधिक धन खर्चोने की आसंका है और अधिक सफलता पाने के लिए अतिरिक्त प्रियास करने की जरूरत पड़ेगी कारिये छित्र की मुश्किलों को आत्मिश्वास के साथ डील करेंगे तो परिस्तितियां अपने अनुकूल करने में आप आज कामियाब रहेंगे कमाई के लिहास से आज दिन अच्छा रहेगा धर्म कर्म के मामलों में धन खर्च का योग बन रहा है जिया दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगटिव रहेगा आर्थिक नुकसान की संभावना बनी हुई है सकारात्मक और नकारात्मक पहलों की अच्छे से जाज करें कारिय चित्र में दूसरों की बातों पर विष्वास करने की बजाए सुवय नेड़ने पर फोकस करें करमचारियों के बीच विवाद की संभावना बन रही है सावधान रहें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में धन से संबंदित लें देन सावधानी पूरो करें वरना दूसरे आपका फायदा उठा सकते हैं आपके लंबे समय से अटके वे कारिये पूरे होनी की संभावना है विवसाय में विकास के अवसर प्राफ्त होंगे दिन अनुकूल रहेगा कमाई के अच्छे संभावना है बिजनेस में कोई बड़ी डील संभावे और विवसाय में कोई बड़ा आर्थिक लाब भी हो सकता है दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में किसी तरह के विवादों में पढ़ने से आपको बचना होगा साथी साथ परिवारी खर्चों पर भी आपको कंट्रोल करना होगा किसी काम में परिवार वालो की राय आपके लिए बहतर साबित होगी आज जीवन साथी के साथ मंदिर जाएंगे घर परिवार में प्रेम और सोहद्र पूर्ण माहुल बना रहेगा भाई बेहनों से सहीयोग मिलेगा माता पिता का सिर्वाद और सफलता और खुसी प्रदान करेगा आप पारिवारिक रिष्टे अच्छे रहेंगे जिया दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी जो रिष्टे अलग से हैं उनमें लोक मर्यादा का पालन करें ऐसे रिष्टों से आज दूरी बना कर रखें दामपत्य जीवन में जीवन साती से सही योग और समर्पन प्राप्त होगा जीवन साती आपका हर कारिये में सपोर्ट करेंगे और साहिता भी करेंगे साती साथ जीवन साती से प्रेमपूर महौल बना रहेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में स्वास्त के मामलों में दिन अच्छा साबित होगा कोई मोसम जनित स्वास्त संबंदी समस्य उत्पन हो सकती है सावदान रहें अपने स्वास्त को और भेटर बनाने के लिए नियमित योग करें, प्रानायम करें, व्यायम करें और स्वस्त्रें दोस्तों आज आप ये उपाई अवश्चे करें किसी भगवान विश्णू के मंदिर में नारी अलर्पित करें और एक सुआट बार इस मंत्र का चाप अवश्चे करें ओम विश्मु देवाय नमा ओम विश्मु देवाय नमा इस पिरकार उपाय करने से आपकी मनुका मनाय सिग पूर होंगी दोस्तों आपको भगवान विश्मु का सिर्वात प्राप्त हो कमेंट में जे विश्मों से लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो